हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे Sarda energy and minerals limited company के शेयर के बारे में। इस कंपनी का जो लास्ट ट्रेडिंग प्राइस था वो था आठ सौ तिहत्तर रुपये पॉइंट बीस पैसे और जो कल का ट्रेडिंग सेशन था उस सेशन के अंदर इस शेयर में six point zero two percent की तेजी आई थी। अगर डिविडेंड रिटर्न्स की बात करें तो कंपनी जो है वो गुड डिविडेंड रिटर्न्स ऑफर करती है। फ्रिक्वेंटली बेसिस पे जो कंपनी है अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड अनाउंस करती है और डिस्ट्रीब्यूट भी करती है। अगर बात करें रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो 25% का है और रिटर्न ऑन इक्विटी 26% का है। तो ये बड़ा ही शानदार है फ्रेंड्स, 25% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और 26% का रिटर्न ऑन इक्विटी। अगर बात करें डेट इक्विटी रेशियो की, तो 0.44 टाइम्स के साथ जो कंपनी है ये एक लो डेट कंपनी है। अगर टेक्निकल्स की बात करी जाए तो जो कंपनी का शेयर है वो बुलिश ट्रेंड के अंदर ट्रेड होता हुआ हमें दिख रहा है। MACD, Bollinger band, KST जितने भी टेक्निकल इंडिकेटर्स होते हैं वो सभी इंडिकेट कर रहे हैं कि जो कंपनी का शेयर है वो बुलिश ट्रेंड के अंदर ट्रेड हो रहा है। और जो बुलिश ट्रेंड के अंदर ये जो शेयर एंटर हुआ है ये हुआ है 1 फरवरी 2022 को। अगर प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करी जाए तो 1.13 का प्राइस टू बुक वैल्यू है, जो बहुत ज़्यादा ही कम है फ्रेंड्स। जो कंपनी का शेयर है वो अपनी बुक वैल्यू के अराउंड ही ट्रेड कर रहा है share market के अंदर। और अगर पीईजी रेशियो देखें तो वो 0.01, जो कि कम्प्लीटली 1 से कम है, जो ये इंडिकेट कर रही है कि जो शेयर है ये इसकी जो प्राइस है अभी बहुत सस्ती है और आप इसे परचेज कर सकते हैं। अगर 52 वीक हाई और लो देखा जाए तो जो 52 वीक लो है वो 329 का है और जो 52 वीक हाई है वो 948 का है। तो फ्रेंड्स यहीं से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पिछले एक साल के अंदर कंपनी ने कितना अच्छा रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को दिया है। 329 का शेयर एक साल के अंदर 948 का हो जाता है फ्रेंड्स। अगर मार्केट कैप की बात करी जाए तो 3161 करोड़ के साथ ये जो कंपनी है ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। और अगर सेक्टर की बात करी जाए तो Iron and Steel सेक्टर की एक कंपनी है। अगर बात करें पीई रेशियो की, तो जो कंपनी की पीई रेशियो है वो है 4.63, जबकि इंडस्ट्री की जो पीई रेशियो है वो है 5.75। तो कंपनी का जो शेयर है वो अभी अपने इंडस्ट्री की पीई रेशियो से नीचे है। तो फ्रेंड्स ओवरऑल अगर PE ratio, price to book value और पीईजी रेशियो अगर हम देखें तो जो कंपनी के शेयर का जो वैल्यूएशन है वो बड़ा ही चीप दिखता है फ्रेंड्स। काफ़ी चीप वैल्यूएशन पे आपको ये शेयर मिल रहा है। और साथ में जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस है कंपनी का वो जो है वो कंपनी की जो इंट्रिंसिक वैल्यू होनी चाहिए उस वैल्यू से भी कम है। तो ऑब्वियसली फ्रेंड्स ये जो शेयर है ये आने वाले टाइम में बहुत ऊपर जाने वाला है और अच्छा खासा रिटर्न्स आपको देने वाला है।
अगर सेल्स की बात करें हम ग्रोथ की, तो जो सेल्स है वो 10% से ग्रोथ हुई है एनुअली, मतलब पिछले एनुअल की अगर हम बात करें तो वो 10% से ग्रो हुई है। और अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो वो 45% से ग्रोथ हुआ है और अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो 200% से ग्रो हुआ है। तो जो कंपनी की ग्रोथ है वो भी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि कोरोना वायरस के चलते हुए फिर भी इतनी अच्छी ग्रोथ। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो जो कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न है फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है शेयर होल्डिंग पैटर्न, जिसमें प्रमोटर्स के पास सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है कंपनी की, और जो एफ एफ आई है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं, उन्होंने भी कुछ हिस्सेदारी खरीदी हुई है। कुछ हमारे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं उनके पास भी शेयर्स हैं, और कुछ शेयर्स हमारे नॉन इंस्टीट्यूशनल शेयर इन्वेस्टर्स के पास हैं। तो ज़्यादातर जो शेयर होल्डिंग है वो प्रमोटर्स के हाथ में है। अगर रिटर्न्स की बात करें तो तीन महीने में शेयर ने अभी तक कोई भी रिटर्न नहीं दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। और अगर छः महीने की बात करें तो दस परसेंट का रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को दिया है। लेकिन अगर एक साल की बात करी जाए तो 150% का रिटर्न्स कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को दिया है। और अगर हम दो ईयर्स के रिटर्न्स की बात करें फ्रेंड्स, तो दो साल में कंपनी के शेयर ने 303% का रिटर्न दिया है। और अगर हम तीन साल की बात करें तो दो सौ बासठ परसेंट का रिटर्न दिया है। तो ओवरऑल जो रिटर्न है वो बहुत अच्छा प्रोवाइड कर रहा है कम शेयर, रिटर्न्स काफ़ी अच्छे हैं और तीन महीने से कोई रिटर्न दिया नहीं है। तो ये फ्रेंड्स आज से ये जो शेयर है ये बहुत अच्छी छलांग लगाने वाला है और बहुत अच्छा रिटर्न आपको आने वाले 20 से 25 दिनों में देने वाला है। अगर बात करें कंपनी प्रोफाइल की, तो जो Sarda energy and minerals limited company है ये इनकॉर्पोरेट करी गई थी 1973 के अंदर। Is the flagship company of Sarda group, और ये शारदा ग्रुप की एक फ्लैगशिप कंपनी है जो कि बीएसई और एनएसई पे लिस्टेड है और ज़्यादातर जो शेयर होल्डिंग है वो इसकी वो प्रमोटर्स के पास है। और वर्टिकली इंटीग्रेटेड प्रोड्यूसर है of steel with captive iron store. ये स्टील स्टील सेक्टर के प्रोड्यूसर हैं, कैप्टिव आयरन और manufacturer and exporter of nickel grade manganese based ferro alloys, और ये मैन्युफैक्चरर हैं और एक्सपोर्टर भी हैं। तो ये कंपनी का प्रोफाइल था। अगर फ्रेंड्स हम बात करें कंपनी के इनकम स्टेटमेंट की, तो 2018 में जो कंपनी की रेवेन्यू थी फ्रेंड्स वो आप देख सकते हैं, वो है बाईस सौ चवालीस रुपये, बाईस सौ चवालीस करोड़ की। और अगर हम बात करें 2019 की तो 2300, 2020 की 1900 और 2021 की 2300। तो जो रेवेन्यू है वो बहुत अच्छी रेवेन्यू है फ्रेंड्स, कंपनी की रेवेन्यू काफ़ी अच्छी है। तो रेवेन्यू आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कंपनी के आपको स्क्रीन पर दिख रही है रेवेन्यू।
अगर हम बात करें earning before tax interest and dividend, तो ये भी काफ़ी अच्छी अर्निंग है कंपनी की। उसके बाद अगर हम नेट इनकम की बात करी जाए फ्रेंड्स, तो 202 करोड़ की नेट इनकम थी 2018 में, 2019 में 203 करोड़ की है, 2020 में 126 करोड़ की है और 2021 में 374 करोड़ की है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स लॉकडाउन्स लगे हुए हैं आपको पता है, और लॉकडाउन्स के चलते भी इतना अच्छा नेट प्रॉफिट 126 करोड़ से 374 करोड़ का हो जाता है फ्रेंड्स। अगर आप अर्निंग पर शेयर देखें तो 56, 56, 35 एंड 103, तो अर्निंग पर शेयर बहुत अच्छा है कंपनी का। और डिविडेंड पे आउट रेशियो भी अगर आप देखें तो वो भी काफ़ी अच्छी है dividend pay out ratio company की। तो ओवरऑल जो कंपनी का इनकम स्टेटमेंट है वो बड़ा ही ज़बरदस्त है। अगर मार्केट शेयर की बात करें तो पाँच साल के अंदर जो मार्केट शेयर है वो इंक्रीज हुआ है कंपनी का 0.46% से 0.47%। और अगर रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो पिछले पाँच सालों में जो रेवेन्यू ग्रोथ हुई है कंपनी की वो 9.11% से हुई है, जबकि इंडस्ट्री जो इंडस्ट्री है उसका जो एवरेज है वो 8.94% है। तो जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो बहुत अच्छी है, साथ में जो मार्केट शेयर है वो भी कंपनी का इंक्रीज हो रहा है। तो ओवरऑल इनकम स्टेटमेंट की जो पोजीशन है वो बड़ी ही ज़बरदस्त। अगर बात करें बैलेंस शीट की, तो बैलेंस शीट की जो डेट इक्विटी रेशियो है कंपनी की वो 82.4% है, जबकि इंडस्ट्री की जो एवरेज है वो 172% है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इंडस्ट्री का एवरेज 172% का है, जबकि कंपनी का एवरेज 82% का है। तो डेट इक्विटी रेशियो जो है वो बहुत ही शानदार है कंपनी की। अगर करंट रेशियो की बात करी जाए पाँच साल के अंदर अगर हम देखें करंट रेशियो को कंपनी के, तो जो करंट रेशियो है वो 196% की है, जबकि इंडस्ट्री की जो करंट रेशियो है वो 79.15% की है। तो ये भी हमारी जो मार्केट का जो इंडस्ट्री का जो एवरेज है उससे काफ़ी अच्छी शानदार है। अगर करंट एसेट्स की बात करें तो जो कंपनी है वो हर साल अपने करंट एसेट्स के अंदर इंक्रीमेंट कर रही है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हर साल कंपनी कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर रही है, अपने फिक्स एसेट को बढ़ा रही है। अगर हम बात करें लाइबिलिटीज़ की, तो लाइबिलिटीज़ जो है कंपनी कम कर रही है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि लो डेट कंपनी है और आने वाले दिनों में ये जो कंपनी है अपने कर्जों को कम कर रही है और आने वाले टाइम में ये nil debt nil debt no debt company भी बन सकती है। अगर एसेट्स की बात करें तो यहाँ पे चौंतीस सौ करोड़ के थे, जो बढ़ के छत्तीस सौ करोड़ हो गया, फिर इकतालीस सौ करोड़ हो गया और फिर पैंतालीस सौ करोड़। ये टोटल एसेट्स की बात करते हैं। अगर हम अगर हम करंट लाइबिलिटीज़ की बात करें तो लाइबिलिटीज़ कंपनी की कम हो रही है, छः सौ तिहत्तर करोड़, छः सौ अड़तालीस करोड़, छः सौ छब्बीस करोड़ और छः सौ चार करोड़। और अगर बात करी जाए नॉन करंट लाइबिलिटीज़ की तो एक हज़ार चौहत्तर करोड़, फिर एक हज़ार ग्यारह सौ करोड़, पंद्रह सौ करोड़, सोलह सौ करोड़। तो ये करंट कंपनी की जो है current liabilities, non current liabilities है। फ्रेंड्स ये कंपनी की ओवरऑल बैलेंस शीट है जो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। बैलेंस शीट काफ़ी अच्छी बैलेंस शीट है कंपनी की, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें कैश फ्लो स्टेटमेंट की, तो जो कैश फ्लो स्टेटमेंट है, जो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ है, उनसे जो कैश फ्लो है वो घट रहा है। अगर हम, हम देखेंगे 2021 के अंदर 188 करोड़ का है, जबकि 2020 में 336 करोड़ का था और 2019 में 480 करोड़ का था। और अगर इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ की बात करें तो ये इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ जो है ये नेगेटिव में आ रही हैं। नेगेटिव में अगर फ्रेंड्स इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ आती हैं तो इसका मतलब है कि कंपनी जो है वो कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर रही है और अपने एसेट्स को बढ़ा रही है, अपनी जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ है उनको बढ़ा रही है। तो ये बहुत ही अच्छी बात होती है कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ जो हैं वो नेगेटिव में आ रही हैं। और अगर हम बात करें cash flow from financing activities की, तो फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ से जो कैश फ्लो फ्रेंड्स वो भी काफ़ी अच्छा है। और अगर बात करी जाए कंपनी के फ्री कैश फ्लोज की, तो फ्री कैश फ्लो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ओवरऑल जो कैश फ्लो की पोजीशन है वो नेगेटिव में है। कैश फ्लो इतना ज़बरदस्त नहीं है, इतना स्ट्रांग नहीं है, क्योंकि कोविड के चलते जितनी भी कंपनियाँ हैं उन सभी के कैश फ्लोज पे इम्पैक्ट आया है, तो इस कंपनी के भी कैश फ्लोज पे इम्पैक्ट आया है। तो फ्रेंड्स ये जो शेयर है ये ओवरऑल काफ़ी अच्छा शेयर है, आप इसको बाय कर सकते हैं और आने वाले टाइम में बहुत अच्छा रिटर्न्स आप इस शेयर से कमा सकते हैं। फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो कैसे लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। Thanks friends, thanks for watching this video.